नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ शिवानी। आज यानी कि 7 दिसंबर को छात्र संघ की शुरुआत सुबह 8 बजे से ही हो चुकी है, जहां पर लगातार छात्र जो हैं, छात्र छात्राएं लाइन में लगकर अपने अपने प्रत्याशियों को जिताने के लिए पूरी जोर शोर से खड़े तो दिखाई दे रहे हैं, साथ ही साथ काफी वोट भी मांगते हुए नजर आ रहे हैं और कुछ लोग वोट करते हुए भी नजर आ रहे हैं। आप इन तस्वीरों में साफ तौर पे देख सकते हैं कि किस तरह से छात्र जो है वो लंबी कतार में सुबह 8 बजे से ही अपने अपने प्रत्याशियों को वोट देने के लिए वहां पर पहुंच चुके हैं। लेकिन चुनाव है और चुनाव के बीच में जिस तरह से धांधली की खबर सामने आई है वो वाकई में चौंकाने वाली है। आप देख सकते हैं इस तस्वीर में कि किस तरह से लगातार पुलिस जो है वो गेटों पर तैनात है ताकि चुनाव में कोई धांधली ना हो सके और सही तरीके से कोई एक प्रत्याशी इस चुनाव में जीते। लेकिन इस बीच जो हम तस्वीर आपको दिखाने वाले हैं उसमें साफ तौर पे आप देख सकते हैं कि पुलिस किस तरह से चेकिंग के दौरान दो छात्रों को पकड़ती है और किस तरह से उन्हें वहां से भगाती है। आप देख सकते हैं वहां पे चेकिंग के दौरान इन दोनों के आई कार्ड चेक किए जा रहे हैं, हाथ चेक किए जा रहे हैं ताकि उस उंगली पर स्याही लगा हुआ दिख सके और वो साफ तौर पे जब उसे पकड़ते हैं तो वहां से उन्हें भगाते हुए भी वो नजर आ रहे हैं। इसे साफ तौर पे कहा जा सकता है कि बोगस वोट मारने की भी कोशिश छात्र संघ चुनाव में की जा रही है, लेकिन लगातार बाहर के गेट से या फिर अंदर तक या फिर पोलिंग बूथ तक हर जगह पुलिस ने जिस तरह से तैनाती कर रखी है, उस बीच में इस तरह की धांधली की खबर सामने आना वाकई में चौंकाने वाली बात है, क्योंकि जिस तरह से patna university का जो माहौल रहा है छात्रों को लेकर के, छात्र छात्राओं के सुरक्षा की बात करें या फिर जिस तरह से वहां पे पढ़ाई की बात करें, जब हमने छात्रों से पूछा कि वो किस मुद्दे पर अपना नेता चुनेंगे तो उन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि कॉलेज में जिस तरह से बाहर के लोग आकर के यहाँ पे मारपीट करते हैं, गोलीबारी करते हैं, उसमें वो खुद को सुरक्षित नहीं महसूस करते हैं, साथ में लड़कियां भी यहाँ पर सुरक्षित नहीं है। तो इनसे इन्हीं सारे मुद्दों को लेते हुए और साथ ही एजुकेशन के मुद्दों को लेते हुए वो अपना नेता चुनेंगे। लेकिन जिस तरह से ये जो तस्वीरें आप साफ तौर पे देख सकते हैं कि वहां पर धांधली के लिए जो दो छात्र आगे बढ़ रहे हैं, हालांकि पुलिस द्वारा उन्हें पकड़ लिया जाता है और वहां से भगाया जाता है, लेकिन सवाल यहाँ ये खड़ा होता है कि आखिर इतनी तैनाती के बावजूद भी ये धांधली की खबर कैसे, किस तरह से छात्र जो है इतनी तैनाती के बावजूद भी वहां तक वो पहुंचने की कोशिश में लगातार लगे हुए हैं, क्योंकि सबको ही जानते हैं कि patna university के अंदर कई कॉलेजेस आते हैं, मगध महिला, पटना वुमेन्स, हर एक कॉलेजेस में आज चुनाव जो है वो शुरू है और हर तरफ छात्र छात्राएं जो है काफी दिनों से अपने अपने प्रत्याशियों को जिताने की कोशिश में लगे हुए थे। लेकिन बावजूद इसके जो तस्वीरें सामने आई हैं इसमें आप एक बार फिर साफ तौर पे मैं आपको दिखा दूं कि किस तरह से वो दोनों छात्र जो हैं वो गेट के अंदर बढ़े, हालांकि पुलिस द्वारा उन्हें रोक दिया गया है और जिस तरह से उनके आई कार्ड चेक किए गए, साथ में उनके हाथ चेक किए गए ताकि स्याही के निशान मिल जाए। पाने के बाद जिस तरह से पुलिस द्वारा उन्हें भगाया जा रहा है, इसे ये कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं छा-, पुलिस को जो वहां पे तैनाती की गई है शायद ये तैनाती और बढ़ा देनी चाहिए, या फिर छात्र जो है वाकई में वो धांधली के इरादे से अभी भी वहां पर खड़े दिखाई दे रहे हैं। वहीं पे अगर हम बात करें दूसरी पार्टियों की तो लगातार निर्दलीय एआईएसएफ या फिर कई पार्टियों द्वारा हर एक प्रत्याशियों द्वारा जो उनके उम्मीदवार हैं, उनके कार्यकर्ता जो लोग हैं, वो लोग अपने अपने लोगों को वहाँ पे पर्ची देते हुए नजर आ रहे हैं, लोगों से कहते हुए नजर आ रहे हैं कि उनके प्रत्याशियों को जिताया जाए। लेकिन छात्र छात्राओं का ये कहना है कि वो अपना नेता इस बार उन्हें चुनेंगे जो कॉलेज के बेसिक जो ज़रूरतें हैं उन्हें पूरी कर सके। उनका कहना था कि पानी की जो दिक्कतें हैं कॉलेज कैंपस के अंदर, वहाँ पे शिक्षकों की बहाली करवाएं, क्योंकि कई डिपार्टमेंट में एचओडीज नहीं है, टीचर्स नहीं है, पीने के लिए सही पानी नहीं है, लोग यहाँ पर सुरक्षित नहीं है। कई ऐसे मुद्दे हैं जो वो चाहते हैं कि जिस जो भी इस बार अपना वो नेता चुने, वो आने वाले दिनों में उन्हें सही तरीके से हर चीज़ को वो पूरा कर सके, खास करके जो बेसिक नीड्स हैं उन सभी चीज़ों को। लेकिन जो ये धांधली सामने साफ तौर पे दिखाई दे रही है, ये कहा जा सकता है कि शायद पुलिस जो है या थोड़ी सी कमजोर पड़ चुकी है या फिर पुलिस के रहने के बावजूद भी जिस तरह से छात्र अंदर जाने की लगातार कोशिश करते हुए दिखाई दे रहे हैं, वो वाकई में चौंकाने वाली खबर है। फिलहाल इतना ही। तमाम ऐसी बड़ी खबरों से रूबरू होने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe कर बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।